नमस्कार दोस्तों, आज यानी 29 December 2016 का जो हमारा Prelim फोकस न्यूज़ डिस्कशन है उसमें से देख लेते हैं कौन कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए, आज न्यूज़पेपर की जो कटिंग्स हैं वो मैंने नहीं इंक्लूड की और ये देख रहा था कि कितना टाइम इंक्लूड होता है अगर इस तरह से स्लाइड्स बनाई जाएँ तो। तो दो तीन न्यूज़ आज इंडियन एक्सप्रेस की भी इंक्लूड की है क्योंकि द हिंदू में न्यूज़ इंपॉर्टेंट मिलती ही नहीं। <clears throat> देखिए, यूनियन कैबिनेट ने एक डिसीजन लिया जो हम बार बार डिस्कस कर चुके हैं कि 30 तारीख के बाद में, यानी देखिए अब 30 तारीख के बाद में तो बैंक जो नोट्स हैं वो एक्सेप्ट लेने बंद हो जाएंगे, उसके बाद में आरबीआई लेगी इकतीस मार्च तक। उसके बाद में जिसके पास भी कुछ नोट से ज़्यादा यानी 10 का विचार कर रही है गवर्नमेंट, अगर 10 से ज़्यादा पुराने नोट मिलते हैं तो उन पर एक तरह की पेनल्टी लगानी चाहिए जाएगी और उन पर फाइन लगाया जाएगा। तो इस तरह का जो प्रपोजल कुछ गवर्नमेंट सोच रही है, तो इससे रिलेटेड हमने एक एडिटोरियल भी डिस्कस किया था इकोनॉमिक्स टाइम्स का सुबह। दूसरा देखिए, Indian Olympic Association, Indian Olympic Association ने दो टेंटेड पॉलिटिशियंस, एक का नाम है अभय चौटाला, दूसरे का नाम है सुलेश कलमाड़ी, इन पर करप्शन के चार्जेस हैं और इनको ऑनरेरी जो लाइफ प्रेसिडेंट्स का दर्जा दिया है। तो इसके खिलाफ में एक विरोध के सवर उठ गया, ना सिर्फ गवर्नमेंट में बल्कि मीडिया में भी। तो इस जो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के इस डिसीजन का काफ़ी विरोध हो रहा है। तो देखिए क्वेश्चन तो यहाँ पे ये बन सकता है, दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं कि एक तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है वो कौन सी बॉडी है, है क्या? देखिए जब ओलंप जब ओलंपिक में खेलने गए थे हमारे प्लेयर्स, तब भी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री और Olympic Association, Indian Olympic Association के बीच में काफ़ी विरोध और डिफरेंसेस आए थे। तो ये आपको बताना है कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है किस तरह की ये बॉडी है। दूसरा देखिए मेंस में इसका यूज कर सकते हैं कि किस तरह से जो हमारी बॉडीज हैं उन पर पॉलिटिशियन का कब्जा है, बस। और इस न्यूज़ में कुछ खास इंपॉर्टेंट था नहीं। बाकी न्यूज़पेपर में आज कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत कम। ये देखिए इंटरनेशनल रिलेशन में बिल्कुल ऐसे ऐसे न्यूज़, पर्ल हार्बर में गए अबे self discovery of United States, इस तरह की न्यूज़ हमारे काम की नहीं है बिल्कुल भी। दूसरे देशों की जो न्यूज़ है, इंटरनल न्यूज़ कि यूनाइटेड स्टेट्स में क्या क्या हो रहा है, या फिर म्यांमार ने एक ड्राफ्ट बिल किया क्रिमिनलाइज द गैंग रेप, इस तरह की न्यूज़ हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आगे देखते हैं, माइनिंग सेक्टर की एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है बिजनेस पेज पर। उसमें क्या है, वैसे तो देखिए काफ़ी कुछ डेटा दिया है इन्होंने, काफ़ी कुछ डेटा जो इन्होंने दिया है वो तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक जो एक पॉइंट है वो दोनों साइड से हम यूज कर सकते हैं मेंस के अंदर में। माइनिंग सेक्टर का जो ऑर्गेनाइजेशन है, यानी जो फिकी है, जो इनकी बॉडी है, ट्रेड यूनियन कुछ भी कह सकते हैं इनको, बिजनेस ग्रुप कह सकते हैं फिकी को, बिजनेस ग्रुप है। तो इन्होंने कहा है कि देखिए जो माइनिंग के जो जो फॉरेस्ट के जो लाज हैं, दो लाज, जैसे कि एक तो फॉरेस्ट कंजर्वेशन लॉ, एक जो ट्राइबल लॉ है 2006 वाला, यहाँ पे देखिए कौन कौन से दो लॉ की बात ये कर रहे हैं। एक तो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 और scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest rights act of 2006। नीचे वाला देखिए थर्ड पॉइंट, ये कहते हैं कि जो फिकी कहते हैं, इनका बिजनेस ग्रुप कहते हैं कि दो लाख की वजह से जो माइनिंग सेक्टर है वो आगे नहीं बढ़ पा रहा है। कोई भी जो प्रोजेक्ट्स अप्रूवल में या फिर प्रोजेक्ट्स रिन्यूअल में काफ़ी दिक्कत आती है इनकी वजह से, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट की वजह से और scheduled tribes and other traditional forest dwellers की वजह से। तो देखिए इस तरह के जो आप नाम हमेशा लिखिए, जब भी आपको मेन्स में अपने लिखने होते हैं आंसर्स, तो सब्सटेंस तो इन्हीं से आएगा। अगर हम सीधा पॉइंट लिखेंगे कि जो tribal rights and the forest rights are in the conflict, तो बस एक ये वेग लाइन है। अगर इस तरह से लाइनें लिखेंगे पूरे एक्ट के साथ में तो काफ़ी हमारे जो आंसर्स का वैल्यू एडिशन होता है।
दूसरा देखिए, एक और ये एक लॉ पास किया गया था पिछले साल, जो माइनिंग जो अमेंडमेंट एक्ट किया गया था, उसमें माइनिंग में काफ़ी चेंजेस किए गए थे। तो ये तो <clears throat> इसमें दिया नहीं हुआ है, लेकिन इस तरह से आप अपने पॉइंट्स में यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा जो Prelim फोकस्ड न्यूज़ डिस्कशन है धीरे धीरे मेंस फोकस्ड ही बनता जा रहा है। <clears throat> देखिए ये centre on Wednesday rolled out integrated voice response system. ये क्या होता है, जो हमारे पास कॉल आती है, कई बार हमारे पास कंप्यूटराइज्ड कॉल आती है ना, इस चीज़ को कहते हैं इंटीग्रेटेड वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने जारी की है और सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि आईवीआरएस जो है इंटीग्रेटेड वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम का हम यूज़ करेंगे यह पता लगाने के लिए कि क्या कॉल रेट्स आपके साथ हो रही है कि नहीं हो रही। यानी अगर देखिए आपके साथ अगर आपकी कॉल ड्रॉप्स हो रही हैं, यानी अगर जो आपने किसी को फ़ोन मिलाया बीच में फ़ोन कट जाता है, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके पास आ रही है, तो ये फीडबैक सिस्टम लेने के लिए सेंट्रल ये सिस्टम चलाएगा। एक नंबर से कॉल आएगी कंप्यूटराइज नंबर से, उसमें आपको बताना होगा, फीडबैक देना होगा। ये कहाँ यूज़ कर सकते हैं? देखिए ये, ये कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। ये अगर आप कोई नई पॉलिसी बनानी है, एथिक्स में कोई केस स्टडी आती है, आपको कोई नई पॉलिसी आती है, तो एक नए तरह का इनोवेटिव सोल्यूशन होगा केस स्टडी में कि we can use the IVRS in the local community so that everyone can give the feedback and we can make the policy according to that only. So we can use this kind of points in our ethics case study. So this brings the innovation and we find some new points. Definitely जो हमारे आंसर्स हैं काफ़ी अच्छे हो जाएंगे इससे। तो याद रखिएगा आईवीआरएस। <clears throat> देखिए मैं भी यूज़ करूंगा, सिर्फ आपके लिए नहीं है, मेरे लिए भी है ये। यूनियन कैबिनेट जो है, <clears throat> union cabinet ने क्या किया है, जो ministry of new and new and renewable energy, पिछले साल देखिए क्या होता, हमारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस आया था, उसको अप्रूवल अब मिली है, उसको एक्स पोस्ट जो फैक्ट अप्रूवल मिली थी वो अब मिली है। तो इस बारे में डेफिनेटली यूपीएससी दो तीन साल पुराने करंट अफेयर पूछती है। तो दो हज़ार पंद्रह के देखिए पेरिस समिट में इसका गठन हुआ था जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, और इंडिया का काफ़ी इसमें योगदान था, और फ्रांस के प्रेसिडेंट हमारे इंडिया में आए थे और दोनों ने मिलकर इसका उद्घाटन किया था। इस, जो इसकी बिल्डिंग है उसके लिए इंडिया पैसा भी दे रहा है, थर्टी मिलियन कुछ डॉलर ऐसा दे रहा है, तो ऐसा तो नहीं पूछेंगे। लेकिन मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि इसका हेडक्वार्टर है कहाँ? इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर है कहाँ? और जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है क्या ये यूएन का पार्ट है क्या नहीं है? ये यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन होता है कि whether this agency is the part of the United Nations और नॉट। तो आपको ये बताना है दो क्वेश्चंस, क्या ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है और क्या ये यूएन का पार्ट है क्या नहीं है। यूनाइटेड यूनिवर्सिटी जो ग्रांट्स कमीशन है इसने क्या किया है, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने जो इसके वेद प्रकाश इन्होंने कहा है कि देखिए जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट जो हायर एजुकेशन है उसकी तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देती, सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन या फिर सेकेंडरी एजुकेशन की तरफ में इनका जो जोर होता है वो ज़्यादा होता है, और जो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनमें कहीं ना कहीं जो हायर एजुकेशन है वो पिछड़ जाती है। तो बस एक पॉइंट्स यूज़ करने के लिए आए। इनमें कहते हैं कि गुड टीचर्स की कमी होती है, पैसा नहीं लगाते, फंड्स यूज़ नहीं करते और रिसोर्सेज नहीं होते, तो इस तरह की बात कहते हैं। वो तो काफ़ी जनरल पॉइंट्स हैं। <clears throat> अगर हायर एजुकेशन में क्वेश्चन आए तो आप ये पॉइंट जरूर लिखना कि डिफरेंसेस लाइक सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका फोकस हमेशा होता है रिसर्च पर, इस तरह की चीज़ों पर, क्योंकि वो कॉम्पिटिटिव चीज़ें देखती है, वो बाकी देशों से कंपटीशन करने की सोचती है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट में इस तरह का कंपटीशन नहीं देखने को मिलता। फेडरलिज्म में भी इस पॉइंट को यूज़ कर सकते हैं।
हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है कि देखिए, इस इस साल आपको पता होगा 2017 में जो बजट आएगा वो 28 फरवरी को ना आकर 1 फरवरी को आएगा। 2016 से पहले क्या होता था, यानी अभी से पहले ये होता था कि जब भी बजट आता था last working day of Feb को आता था। Last working day of Feb अगर 20 फेब नहीं है तो वो एक दिन आगे पीछे हो जाएगा, लेकिन वैसे आता था 28 फरवरी को। लेकिन अब सरकार ने एक महीना इसको एडवांस कर दिया, अब आएगा एक फरवरी को। तो अब से देखिए एक महीना पड़ा है, इकोनॉमिक सर्वे भी आएगा, उसे भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन देखिए अब इसका फायदा नुकसान क्या है एक फरवरी को जो आया है। एक फरवरी का देखिए, अब पहले क्या होता था, बजट को पास करने में काफ़ी टाइम लग जाता था, और यही आपके लिए क्वेश्चन है, ये आपके लिए क्वेश्चन है कि बजट को <clears throat> पास करने में कितना टाइम लगता है। हिंट दे भी दिया मैंने वैसे। अच्छा, <clears throat> और ये बताइए कि बजट, देखिए बजट वैसे पास नहीं होता ना, वैसे आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। बजट पहले जो है डिमांड्स रखते हैं, सारी की सारी मिनिस्ट्रीज होती हैं, फिर उन पर डिस्कशन होती है और फिर जाके बजट पास होता है, तो इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, वो टाइम आपको बताना है। तो काफ़ी टाइम देखिए लग जाता है, तो शुरू के दो, दो तीन महीने होते हैं, शुरू के दो तीन महीने तो डिपार्टमेंट्स को पैसा मिल ही नहीं पाता। तो जो ये पैसा का अच्छा यूटिलाइजेशन नहीं हो सकता जो करंट फाइनेंशियल ईयर में, यानी दो, देखिए 2017 के अब साल में अगर बजट पास होता है तो पहले तो क्या होता था देखिए फरवरी में पास हो जाता था और एक अप्रैल से नया फाइनेंशियल ईयर हमारा स्टार्ट हो जाता है। तो एक अप्रैल से दो तीन महीने शुरू के अप्रैल मई जून, यहाँ तो पैसा मिल ही नहीं पाता था डिपार्टमेंट्स को, कोई भी मिनिस्ट्री को पैसा यूज करना है तो एक बार तो बजट पास हुआ ही नहीं तो मिल नहीं पाता था। अब एक फरवरी को हमने एडवांस कर दिया, यानी एक महीना एडवांस कर दिया तो जल्दी पास हो जाएगा बजट, तो जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको पैसा मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और <clears throat> प्रधानमंत्री ने क्या क्या बातें कही, इन्होंने कहा ये देखिए ये तो देख, इन्होंने कहा देखिए दो तरह के टैक्स होते हैं, डायरेक्ट टैक्स और सीबीसी और इनडायरेक्ट टैक्स। ये दोनों के दोनों डिपार्टमेंट्स को मिलकर काम करना चाहिए और इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए टाइम टू टाइम, इस तरह की बात इन्होंने कही। और फिर बात आती है देखिए <clears throat> Modi ने कहा कि जो ये बजट कैलेंडर है वो एक्सपेंडिचर अच्छे से यूटिलाइज होगा और अगर जनता को लेजिटिमेसी दिखाई जाए, यानी उनको बिल्डिंग्स दिखाई जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर उनको लगे कि हम जो पैसा टैक्स के रूप में दे रहे हैं वो दिख रहा है और सरकार उस पैसे का यूज करते हुए डेवलपमेंट कर रही है, तो वो लोग टैक्स देंगे। अगर अगर हमें डेवलपमेंट दिखाई नहीं पाते तो किस तरह से वो टैक्स देंगे, फिर तो वो कहेंगे कि सरकार चोर है, इस तरह की बात। अगला जो देखिए जो है जी ट्वेंटी ऑर्गेनाइजेशन आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। जी ट्वेंटी देखिए एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंटरनेशनल फोरम है for the governments and the central governance from the twenty major economies. बीस इकोनॉमीज का एक मेजर समूह है और एक फोरम ये है। ये देखिए वैसे तो नाइनटीन, उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था। देखिए मैं आपको सिंपल सी भाषा में बताता हूँ, नाइनटीन नाइनटी नाइन में ये बनाया गया था, लेकिन हुआ क्या, बाद में इसको यूज़ नहीं किया गया कभी भी बाद में। लेकिन जब रिसेशन आया 2008 में, 2008 में रिसेशन आया, तब तो देखिए जो हमारी इमर्जिंग इकोनॉमीज थी जैसे कि चाइना, इंडिया और ब्राज़ील वगैरह, ये मान लीजिए, ये रिसेशन से बच गई थी एक लेवल के बाद में, और ये वेस्टर्न कंट्रीज को पीछे छोड़ के तेजी से ग्रो कर रही थी। तो उस, उस बात पे देखिए इनका प्रेशर ज़्यादा था। उससे पहले सारे के सारे डिसीजन या फिर सारे सारे जो, जो वर्ल्ड इकोनॉमी की बातें वो डिस्कस की जाती थी जी एट फोरम पे, जो कि है अब जी सेवन फोरम।
लेकिन जबकि जब इमर्जिंग इकोनॉमीज काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से इमर्ज करने लगी तो जी सेवन को धीरे धीरे रिप्लेस कर दिया जी ट्वेंटी ने, क्योंकि इमर्जिंग इकोनॉमीज और न्यूली इंडस्ट्रियलाइज इकोनॉमी ये कहने लगे देखिए हमारा भी तो से होना चाहिए वर्ल्ड की इकोनॉमी में, हमारा जो है अब देख लीजिए जीडीपी देख लीजिए, इस तरह की बातें चाइना ने कही, इंडिया ने कही, हमारी जो जीडीपी है हम जितनी तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं उतनी तेज़ी से तो आप भी ग्रो नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी डिस्कस करेंगे देखिए। और रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखिए इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज काफ़ी ज़्यादा है, हर कुछ डिस्कस करती है ये। तो यूपीएससी अगर कुछ इस तरह से आपको फंसाने की कोशिश करे कि G twenty G twenty discuss the economic issues only, नहीं, और भी काफ़ी सारे इश्यूज डिस्कस ये कर लेते हैं, इन्वायरमेंटल से रिलेटेड डिस्कस कर लेते हैं, पुवर्टी से रिलेटेड डिस्कस कर लेते हैं। तो इस तरह की आप यूपीएससी के ट्रिक में फंसना मत, ओनली अगर लिख दे तो वो ब्रैकेट में या फिर लास्ट में। जी ट्वेंटी के देखिए वो हेड्स होते हैं या फिर जो हेड्स ऑफ द स्टेट होते हैं ये मिलते हैं, और जब भी इनका फोरम होता है। और 2008 के बाद में ये देखिए ध्यान दीजिएगा, 2008 से पहले यानी नाइनटीन नाइनटी, उन्नीस सौ निन्यानवे में तो बन गया था, लेकिन 2008 तक तो ये मिले भी नहीं। लेकिन 2008 में जब रिसेशन आया तब जाके जो जी सेवन को रिप्लेस करने की बात कही और कहा कि जी एट, जो जी ट्वेंटी है ये मिलेंगे। अब देखिए आगे क्या है। अब देखिए जी ट्वेंटी जो होता है वो अब आजकल ग्रोइंग इन द स्टेचर है, इसका जो है कद काफ़ी बढ़ रहा है और 2008 के बाद में इनकी रेगुलर मीटिंग हो रही है। और इसमें देखिए कौन कौन से समिट्स यहाँ पे हुए। जी ट्वेंटी देखिए कंट्रीज़ के नाम याद रखने जरूरी नहीं है, काफ़ी सारे बीस कंट्री हैं, नाम याद होंगे भी नहीं। तो बस आप ये याद रखिएगा ईयू उसकी अलग से मेंबरशिप है और इंडिया इसके मेंबर है, तो बाकी इसमें कुछ ऐसा है नहीं। अगर मेंबर नहीं पूछेगा यूपीएससी, बिल्कुल भी नहीं पूछेगा। बीस बीस अगर मेंबर पूछने लगा तो फिर कैसे काम चलेगा। सिंस इट्स इंसेप्शन, देखिए इसके इंसेप्शन के बाद में वैसे अगर पूछेगा तो देखिए आप थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज कर सकते हैं। कुछ ऐसा पूछ लेगा वो यूपीएससी, सोमालिया पूछ लेगा, इस तरह से कोई पूछ लेगा, कोई बेकार सा छोटा सा कंट्री पूछ लेगा, या फिर कुछ ऐसा जो काफ़ी इंस्टेबल है, हमें पता देखते ही पता लग जाएगा कि ये तो नहीं हो सकता जी ट्वेंटी में, इस तरह का पूछेगा। ऐसे नहीं पूछेगा डाउटफुल कुछ कि बिल्कुल भी इंडोनेशिया, अर्जेंटीना इस तरह के कंट्री, ऐसे तो बहुत ज़्यादा रट्टा वाली देखिए वो हो जाएगा। हाँ पूछती है यूपीएससी, रट्टे वाले क्वेश्चन भी पूछती है, लेकिन वो एक लॉजिकल रट्टे वाले होते हैं, जैसे वो या तो करंट अफेयर में होंगे और इतने रट्टे वाले नहीं पूछेंगे वो, जैसे कि जी सेवेंटी सेवन है, कल को देखिए जी ट्वेंटी का पूछ सकते हैं तो जी सेवेंटी सेवन का भी पूछ सकते हैं। ऐसे कि हम सेवेंटी सेवन मेंबर्स को याद रखेंगे? बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। नैम के मेंबर्स तो एक सौ बीस से ज़्यादा हैं नॉन अलाइन मूवमेंट के, तो एक सौ बीस मेंबर क्या हम याद रखेंगे? नहीं। अब देखिए heads of the G twenty है वो सेमी एनुअली मिलते थे, दो तीन साल तो देखिए वो जोश जोश में एक साल में दो बार मिले, बाद में जब जोश ठंडा हो गया, रिसेशन चला गया था, तो वो एक साल में एक बार मिलने लगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं लास्ट के तीन समिट्स क्या हुए थे। 2015 में देखिए समिट हुआ था टर्की के अंदर में, 16 में हुआ था चाइना के अंदर में, 17 का होगा जर्मनी में और 18 का होगा अर्जेंटीना में। तो कौन सा इंपॉर्टेंट है? तो इंपॉर्टेंट देखिए यही है, आने वाला इंपॉर्टेंट है, चाइना का भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन कुछ डिक्लेरेशन हुई हो तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पिछले साल जी ट्वेंटी में कुछ खास डिक्लेरेशन तो हुई नहीं, फिर भी हम देखिए हमें तीन चार समिट याद रखने बहुत जरूरी होते हैं। तो पहला समिट 2008 में हुआ था, वो कहाँ हुआ था इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन ये देख लीजिए जो 2016 का है वो चाइना में हुआ था और जो अगला होगा वो जर्मनी में होगा।
तो आगे देख लेते हैं। आगे देखिए मैपिंग है। ये पॉलिटिकल मैप है साउथ अमेरिका का। मैंने साउथ अफ्रीका बोला था। देखिए इतनी तो छोटी मोटी मिस्टेक तो हो ही जाती है बोलने में तो। हम कई बार सोचते कुछ हैं, बोलते कुछ हैं। अब देखिए साउथ अमेरिका में <clears throat> क्या है? साउथ अमेरिका में ये कंट्रीज़ हैं। पॉलिटिकल मैप हमें पहले तो देख लेते हैं दोबारा से। यहाँ पे अर्जेंटीना है और यहाँ पे चिली है। चिली तो देखिए ऐसे है, साइड में छोटा सा कंट्री आपको पता ही होगा। और यहाँ पे पेरू है और बोलविया है। बोलविया जो है लैंडलॉक्ड कंट्री है। प्राग्वे है, वो भी लैंडलॉक्ड कंट्री है। और जो उरुग्वे है वो लैंडलॉक्ड नहीं है, देखिए साइड में है। ये बड़ा सा ब्राज़ील है जिसमें क्राइसिस चल रहे हैं, अभी पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहे थे करप्शन के कारण। इक्वाडोर है यहाँ पे छोटा सा, इक्वाडोर की आपको पता होगा इक्वाडोर की एम्बेसी में जूलियन असांज है जो विकीलीक्स के हैं यूके के अंदर में। यहाँ पे कोलंबिया है और यहाँ पे वेनेजुला, वेनेजुला में आपको पता होगा डिमोनेटाइजेशन हुआ था अभी और बंद कर दिया था उन्होंने। और यहाँ पे गुइना, सुरीनेम, फ्रेंच गयना इस तरह के हैं। तो यहाँ पे पॉलिटिकल मैप थोड़ा सा था। देखिए अब इसको हम कैसे करेंगे, इसको हम करेंगे मैपिंग तो ब्लैंक मैप से हमें करनी चाहिए ताकि इससे ज़्यादा याद रहेगा। तो आज तीन चार लोकेशन हम डिस्कस करते हैं। एक तो लोकेशन देखिए यहाँ पे साफ साफ है, एंडीज माउंटेन्स हैं ये, कोस्ट के साथ साथ एंडीज माउंटेन्स लगते हैं। ये यहाँ भी जाते हैं, बोलिविया में भी जाते हैं, पेरू में भी जाते हैं थोड़े से। इसका नाम है एंडीज माउंटेन्स। कोस्टल माउंटेन्स हैं ये और काफ़ी लॉन्गेस्ट चेन है इनकी, वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट चेन है। ऊंचे नहीं, लॉन्गेस्ट, ध्यान दीजिएगा वर्ड्स पे, लॉन्गेस्ट चेन है, नहीं पूछेगी लेकिन वैसे थोड़ा सा बताने के लिए है। और काफ़ी देखिए लेंथ काफ़ी ज़्यादा है, तीन स्टेट्स, तीन स्टेट्स में ये फैले हुए हैं और कहीं कहीं 800 किलोमीटर तक भी फैले हुए हैं। प्लेट टेक्टोनिक्स के कारण ये बने थे और ये जैसे नॉर्थ अमेरिका में रॉकीज भी हैं, उसी की तरह ये प्लेट टेक्टोनिक्स के कारण साउथ अमेरिका में एंडीज हैं। तो कुछ खास ये नहीं है, तीन स्टेट्स में फैले हुए हैं। तो तीन चार क्वेश्चन पूछेगी यूपीएससी पूछेगी तो क्या पूछेगी, whether Andes are coastal mountains are not, तो कोस्टल माउंटेन्स हैं, हाँ भाई सही है। और दूसरा जो अगर ये पूछ सकती है तो लॉन्गेस्ट चेन तो नहीं पूछेगी, लॉन्गेस्ट चेन है क्या नहीं है। लोकेशन पूछ सकती है कहाँ है, तो ये तो हमें पता ही है साउथ अमेरिका में है। क्या कारण से बने थे ये, प्लेट टेक्टोनिक्स का कारण है, क्योंकि कई कई बार देखिए जो होते हैं अलग अलग कारणों से बनते हैं, वोल्केनिक वोल्केनिक कारणों से बनते हैं, प्लेट टेक्टोनिक्स के कारण से बनते हैं, या फिर जो ब्लॉक्स बनते हैं, जो ये सारे काफ़ी सारे कारण हैं ज्योग्राफी में जो आते हैं। अगली जो देखिए वो लोकेशन है कौन सी है, यहाँ के साथ साथ कोस्ट के साथ साथ ही थोड़ा सा आगे एटाकामा डेजर्ट, यहाँ पे कोस्ट में ही है एटाकामा डेजर्ट। ये एक तरह का मरुस्थल है, लेकिन ये कोस्टल मरुस्थल है। कोस्टल मरुस्थल जैसे कि आपको पता होगा, ये हमने साउथ अफ्रीका के टाइम में भी डिस्कस किया था। साउथ अफ्रीका का नाम था जैसे कि नामीब डेजर्ट, इस तरह का कुछ नाम था, नामीब डेजर्ट। वो भी एक कोस्टल डेजर्ट था, ये भी कोस्टल डेजर्ट है। कोस्टल डेजर्ट किस कारण से बनते हैं, ये डेसिकेशन इफेक्ट होता है, यहाँ से कोल्ड कोल्ड जो है तो कोल्ड करंट यहाँ से गुजरती है। तो आप नाम बताइएगा कि यहाँ पे चिली के साइड से और साउथ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट से कोस्ट से कौन सी करंट गुजर, गुजरती है, उसका नाम बताइएगा।
और उसके बाद में क्या है? <clears throat> उसके बाद में देखिए यहाँ पे हो गया अटाकामा डेजर्ट। और तो देखिए दो दो तो ऐसी लोकेशंस हैं बेकार सी। ब्राज़ील में है ब्राज़ीलियन हाईलैंड्स, कुछ नहीं है, ऊपर से पठार से उठे हुए हैं। और यहाँ पर ऊपर की एक लोकेशन और है गुइना हाईलैंड्स, ये भी ऊपर नॉर्थ साउथ अमेरिका में फैले हुए हैं। तो ये तो नहीं पूछेंगे यूपीएससी। यहाँ पे ब्राज़ीलियन हाईलैंड्स नाम से पता लग जाएगा ब्राज़ील में है, और गुइना हाईलैंड्स भी पता लग जाएगा। यहाँ पे सारे ये कंट्रीज थे जैसे फ्रेंच गैना, गैना और सूरीनेम। और बाद में कल डिस्कस करेंगे, फिर कल वो डिस्कस करेंगे कि पैम्पास कहाँ है और कैंपोज कहाँ है और लानस कहाँ है वेनेजुएला के अंदर में, तो ये सारे कल डिस्कस करेंगे। तो आज तीन चार तीन चार डिस्कस करके धीरे धीरे चलते हैं। अब देखिए <clears throat> अब थोड़े करंट अफेयर डिस्कस कर लेते हैं हम। करंट अफेयर जून के हमने कल भी डिस्कस नहीं किए थे, और यहाँ से खाली पेज ले लेता हूँ मैं काफ़ी सारे। एक सेकेंड, हाँ ठीक है, खाली पेज मिल गए काफ़ी सारे। हाँ तो देखिए थोड़े करंट अफेयर डिस्कस कर लेते हैं जून के। जून के हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है। सबसे पहले देखिए तीन चार इकोनॉमिक्स के डिस्कस करेंगे, फिर आज सोसाइटी के भी डिस्कस करेंगे जो हमने कल छोड़ दिए थे। नेशनल हाईवे ग्रिड, देखिए एक प्रपोजल आया है नेशनल हाईवे ग्रिड बनाने का। क्या किस लिए आया है देखिए प्रपोजल? प्रपोजल इसलिए आया है, देखिए हमारे देश के अंदर में काफ़ी सारे हाईवेज हैं। देखिए ऐसे हाईवेज हैं काफ़ी सारे, वन मान लीजिए, टू मान लीजिए, फैक्ट्स पे मत जाइए, वन और टू तो देखिए साथ साथ ही है, फैक्ट्स पे मत जाइए, one two three four five. वैसे देखिए सारे के सारे नेशनल हाईवे तो याद करने जरूरी है भी नहीं, और सिर्फ जो बॉर्डर के नज़दीक हैं या फिर जो सुर्खियों में हो, जैसे कि अब मणिपुर का इशू था, मणिपुर का इशू कौन से नेशनल हाईवे नंबर पे हुआ था, इस तरह के क्वेश्चन आप देख लिया करो, बाकी ऐसा कुछ है नहीं, और जब भी आएंगे तो हम डिस्कस कर लेंगे इनको। तो national highway authority of India, उन्होंने प्रपोज किया एक नेशनल हाईवे ग्रिड। देखिए अब इतने सारे हाईवेज हैं, ये आपस में मिले नहीं हुए हैं, अब इनको यहाँ पे जाना हो, यहाँ पे जाना हो, यहाँ पे जाना हो, तो कनेक्टिविटी नहीं है। तो अब नेशनल हाईवे ग्रिड क्या करेगा, इन हाईवेज को भी आपस में कनेक्ट कर देगा। इस तरह की बात इन्होंने कही कि एक ग्रिड बनाए कि सारे के सारे जो हाईवेज हैं उनको आपस में जोड़ा जा सके। और अभी देखिए हमारे जो हाईवेज की लेंथ है वो 36,600 किलोमीटर है, उसमें से जो 30,100 किलोमीटर है वो तो ऑलरेडी नेशनल हाईवे है, और जो 18,800 है वो है फोर लेन है। तो ये फैक्ट्स कहाँ काम आएंगे, Prelim में कई बार यूँ पूछ लेते हैं कि ninety percent are four lane, thirty percent are four lane, तो हमें बस पता होना चाहिए कि सिर्फ छत्तीस हज़ार में से सिर्फ अठारह हज़ार एट हंड्रेड जो है वो फोर लेन्स हैं। बस देखिए इतने सारे फैक्ट्स कभी भी याद नहीं होंगे, किसी को भी याद नहीं होते, लेकिन ऐसी बातें सुनी हो ना तो ऑप्शन देके वहां पे लॉजिक लगा सकते हैं हम। हमारी जो कॉमन सेंस है वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगी Prelim के लिए कि नहीं यार ऐसा तो नहीं हो सकता, उस तरह से माइंड में स्ट्राइक करेगा आपके। देख लेना जब क्वेश्चन सोल्व करोगे तब मॉक टेस्ट में सिक्स सेंस आपकी बोलने लगेगी, क्योंकि नॉलेज इतनी ज़्यादा हो जाएगी तो आपको ऐसा लगेगा कहीं ना कहीं तो सुना है। अब देखिए <clears throat> और दूसरी बातें क्या कर रहे हैं, और जो नेशनल की जो ये हाईवे ग्रिड बनाए जा रहे हैं उसमें जो पोर्ट्स हैं, बारह पोर्ट्स, जो हमारा सागरमाला का प्रोजेक्ट भी अब पोर्ट से जोड़ेंगे और दूसरे स्टेट कैपिटल्स हैं उनसे भी कनेक्टिविटी नेशनल हाईवे की बढ़ाएंगे। उसके अलावा देखिए इन्होंने एक और प्रपोजल इसमें रखा है कि जो ईस्ट टू वेस्ट हाईवे जाते हैं, यानी कि देखिए नॉर्थ ईस्ट से गुजरात की तरफ जो जा रहे हैं उनका नाम होएगा इवन नंबर्स पर, और जो नॉर्थ से साउथ आ रहे हैं, नॉर्थ से साउथ आ रहे हैं उनका नाम होगा ओड नंबर पर। तो इस तरह की बात इन्होंने कही है कि इस तरह की पॉलिसी होनी चाहिए।
और क्या है? और देखिए एक इनकम डिक्लेरेशन स्कीम आई थी। इनकम डिक्लेरेशन स्कीम तो इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि उसके बाद तो काफ़ी कुछ हो चुका है और नोटबंदी भी आ चुकी है उसके बाद तो। एक देखिए, पिछले साल बजट में एक आया था कृषि कल्याण सेस। कृषि कल्याण सेस आया था। तो देखिए कृषि कल्याण सेस में zero percent zero point five percent का सेस लगाते हैं हम। किसके लिए? एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ की ग्रोथ के लिए, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ की डेवलपमेंट के लिए। और देखिए अब पहले कितना था? पहले था सर्विस टैक्स 14.5, अब बढ़ के हो जाएगा 15 परसेंट। तो क्या ये इंपॉर्टेंट है? नहीं नहीं, ये कोई नहीं पूछेगा। बस ये पूछ सकते हैं कृषि कल्याण, यूँ ऐसा क्वेश्चन ऐसे आ सकता है। देखिए सेस कौन कौन से अभी किन किन एक्टिविटीज़ पर सेस लग रहा है, तो ऐसे दे देंगे वो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ पर सेस है तो हम बोलेंगे हाँ है। दूसरा ऑप्शन वो दे देंगे एजुकेशन के लिए एस सेस है, तो हाँ एजुकेशन के लिए भी गवर्नमेंट तीन परसेंट सेस लगा रही है। तो इस तरह से बस हमें पता होना चाहिए कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए भी कृषि कल्याण सेस है। वो बाद में राइट और रॉन्ग पूछ लेते हैं यूपीएससी वाले। और देखिए <clears throat> सेस में भी इसका काफ़ी क्रिटिसिज्म होता है कि सेस से चीज़ें और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं। मेंस में कई बार इसका क्वेश्चन आता है कि सेस जो होता है, सेस ए तो देखिए स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ ये डिवाइड नहीं होता, बाकी जो दूसरे टैक्स होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ में डिवाइड करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, लेकिन सेस जो है और सरचार्ज ये दोनों के दोनों डिवाइड नहीं करता। सेस होता है एक पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए होता है। तो देखिए काफ़ी सेस तो ऐसा है सेंट्रल गवर्नमेंट ने इकट्ठा कर रखा है, लेकिन वो अनयूटिलाइज्ड है। जैसे कि अब कृषि कल्याण सेस लगा दिया 0.5 परसेंट, काफ़ी इनका इकट्ठा हो जाता है। अब चालीस हज़ार करोड़ मान लीजिए इकट्ठा हो गए, तो फिर तब तक इन्हें यूज़ नहीं करते, फिर बाद में इन्हें डाइवर्ट कर दिया जाता है एक ला पास करके। इस तरह की कई बार आरोप लगते हैं। दूसरा देखिए एक central port authority bill जून में काफ़ी सुर्खियों में था। सेंट्रल पोर्ट अथॉरिटी बिल यहाँ पे देख लीजिए, तो ये किस तरह का बिल था? ये पीआरएस में भी था। देखिए इस तरह का बिल है कि इसमें जो पोर्ट्स की जो अथॉरिटी है उसको कॉर्पोरेटाइजेशन करने की बात है, यानी जो पोर्ट्स की अथॉरिटी है उसको एक कंपनी के दर्जा दे दिया जाए, यानी उसके सारे के सारे वो रेगुलेट करेगी उसको कंपनी जो एक्ट है हमारा 2013 वाला वो इसे रेगुलेट करेगा। तो इससे इसके इससे होगा क्या? देखिए इससे ये होगा कि अब सारे के सारा बाद में ऑडिट है वो कंपनी की तरह होगा, इनका पोर्ट्स का <coughs> सारा का सारा इनका जो ऑडिट है वो पोर्ट्स की तरह होगा। इनको सेबी को अपने जो है वो दिखाने पड़ेगी, जो परफॉर्मेंस रिपोर्ट्स हैं, काफ़ी ऑटोनॉमी इनको मिल जाएगी इससे कॉर्पोरेट कॉर्पोरेटाइजेशन से। ये जो लैंड लीज दे सकेंगे, चालीस परसेंट लैंड लीज दे सकेंगे ये किसी पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटी के लिए या फिर ट्वेंटी परसेंट किसी दूसरी एक्टिविटी के लिए। और इनके इस पोर्ट जो बिल है इसमें एक नाइन मेंबर की भी बात कही गई है कि नाइन मेंबर इसमें होंगे। अगर कोई पोर्ट की अथॉरिटी बनती है तो जिसमें से कुछ होंगे वो मेजर पोर्ट्स के वो हेड होंगे, बाकी होंगे वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा भी अपॉइंटेड होंगे। तो इस तरह की बातें हैं ये। तो अगर पोर्ट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो आप ये देख बता देना कि तीन चार पोर्ट अथॉरिटी जो बिल है वो भी इसके तीन चार जो पॉइंट हमने अभी डिस्कस किए। और काफ़ी इनको ऑटोनॉमी मिलेगी, जो मेंबर्स हैं उनकी संख्या फिक्स कर दी गई है, नो कंपनी की तरह एफिशिएंसी आएगी, इफेक्टिवनेस इनकी बढ़ेगी, डिसीजन लेने की पावर भी बढ़ेगी, अपने आप से डेवलपमेंट कर सकेंगे, इंटरफेरेंस गवर्नमेंट का कम होगा, इस तरह की जो बातें हैं। और बाद में देखिए और कौन सा क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सूर्य मित्रा काफ़ी इंपॉर्टेंट था पिछले साल जून में।
तब था देखिए अभी भी है, इवन सिर्फ पिछले साल जून नहीं, उससे पिछले साल जो जून है 2015 का, तब भी पूछ सकती है यूपीएससी। तो सूर्य मित्रा क्या है? देखिए सूर्य मित्रा तो है एक, एक टेक्नीशियंस होते हैं सूर्य मित्रा। ये क्या करते हैं, ये इंस्टॉल करते हैं, ऑपरेट करते हैं, रिपेयर करते हैं, मेंटेन करते हैं और बाकी सब कुछ करते हैं। किनको? सोलर जो अप्लायंसेज हैं उनको। तो सूर्य मित्रा का क्वेश्चन आ सकता है Prelim में कि सूर्य मित्रा क्या है, मतलब सूर्य मित्रा कुछ पूछ लेंगे कि सोलर की फैक्ट्रीज हैं बनाने के लिए, या फिर जो वुमन है जैसे सोलर मामाज एक फेमस था, तो इस तरह से वो पूछ लेंगे। तो हमें याद रखना है ये सूर्य मित्रा जो है वो एक टेक्नीशियन है जो ये सोलर जो पैनल्स होते हैं इनसे डील करते हैं। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ट्रेनिंग दे रही है। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट एनआईएससी जो national institute of solar energy है उसके तहत में इनको जो सूर्य मित्रास को ट्रेनिंग दे रही है विभिन्न यूनिवर्सिटीज़ का यूज करके, पॉलिटेक्निक्स का यूज करके, इससे एम्प्लॉयमेंट हमारी बहुत इंक्रीज हो रही है। तो सूर्य मित्रा आप याद रखिएगा, सूर्य मित्रा है क्या। उसके बाद में देखिए अब थोड़ा सोसाइटी के दो तीन टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। एक देखिए सोसाइटी में आया था विद्यांजलि स्कीम आई थी, तो आपको याद है विद्यांजलि स्कीम है क्या? नहीं याद तो कोई बात नहीं, देख लेते हैं। विद्यांजलि स्कीम देखिए है एक my G O V dot in, my G O V dot in पे जो वॉलेंट्री पढ़ाना चाहते हैं स्कूलों के अंदर में, जैसे आप लोग या फिर मैं पढ़ाना चाहता हूँ, मुझे शौक है पढ़ाने का अगर बच्चों को, तो मैं जाऊंगा my G O V dot in पर रजिस्टर करूंगा और किसी स्कूल में जाके पढ़ाऊंगा। इस तरह का देखिए ये प्रावधान है विद्यांजलि स्कीम्स के अंदर। यानी जो वॉलेंट्री टीचर्स हैं, जो कि जिनको किसी तरह का पैसा नहीं चाहिए, जो या तो हेल्प करना चाहते हैं या फिर जिनका इंटरेस्ट है, हॉबी है और जो देश में एजुकेशन के लिए कुछ करना चाहते हैं, इस तरह के लिए वो अपने my G O V dot in पर रजिस्टर कर सकते हैं और वहाँ पर जाके फिर उनको पढ़ाने का मौका मिलेगा। दूसरा देखिए जो थी एक कमेटी आई थी उस टाइम पे, कमेटी के पॉइंट्स तो हमने काफ़ी डिस्कस किए थे। T S R Subramaniam committee पहले भी हमने डिस्कस किया था। टी एस आर सुब्रमण्यम कमेटी की रिपोर्ट आई थी एजुकेशन पे, तो कई बार इस तरह क्वेश्चन आता है कि एजुकेशन पे कौन कौन सी रिपोर्ट है, तो आप याद रखिएगा टी एस आर सुब्रमण्यम। और दूसरा देखिए एक, एक स्कीम वहाँ पे उस टाइम पे काफ़ी थी जो इंप्लीमेंट करने की बात कही गई थी जून में, स्वदेश, नाम याद रखिएगा स्वदेश, और आगे है दर्शन स्कीम। स्वदेश दर्शन स्कीम में है क्या? देखिए स्वदेश दर्शन स्कीम में है जो है हमारे टूरिज्म के सर्किट्स बनाए गए थे, तेरह सर्किट्स बनाए गए थे, बनाए जाएंगे इसमें। और जैसे कि आपको एग्जांपल दूं रमायना सर्किट या फिर Krishna circuit. Ramayana circuit Krishna circuit में क्या है, ये इन सिटीज़ को आपस में जोड़ेंगे ताकि इनकी रिलीजियस स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस है वो बनी रहे। और जिन लोगों को देखिए इनमें अगर जो जिनका फेथ है वो इन सिटीज़ में एक साथ घूम के इनमें देखिए कनेक्टिविटी बढ़ाएंगे, इस तरह की बातें हैं। जैसे कि रामायणा में कौन कौन सी सिटीज़ आएंगी, रामायणा में आपको पता होगा अयोध्या, नंदीग्राम और इस तरह की सिटी आ सकती हैं, चित्रकूट, सीतामढ़ी। कृष्णा कृष्णा सर्किट में कौन कौन सी आ सकती हैं, कृष्णा सर्किट में मथुरा, वृंदावन, गोकुल, बरसाना, इस तरह की सिटीज आ सकती हैं। तो बस कहने को है ये, अगर कोई पूछ ले कि स्वदेश दर्शन स्कीम है क्या, देखिए अब आसान लग रही है सुनने में, लेकिन जब क्वेश्चन आएगा वो किस तरह से देंगे यूपीएससी वाले, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन दे के फंसा देंगे। वो कहेंगे स्वदेश दर्शन स्कीम है क्या, it is schemes for the NRIs so that they visit in our country and see the tourism और explore the tourism in our country, इस तरह का ऑप्शन दे देंगे। एक एनआरआई से जोड़ देंगे, एक किसी दूसरे चीज़ से जोड़ देंगे। तो हमें पता होना चाहिए स्वदेश दर्शन स्कीम है वो एक सर्किट्स बनाने के लिए है और अलग अलग सर्किट्स इसमें बनाए जाएंगे।
उसमें देखिए और कौन सी न्यूज़ इसमें इंपॉर्टेंट थी सोसाइटी के दृष्टिकोण से जून में। जून में देखिए और थी वो रोड सेफ्टी से रिलेटेड थी, लेकिन इसका तो मेंस के पर्सपेक्टिव से ही ज़्यादा है। ठीक है, चलो इसे कल डिस्कस करेंगे रोड सेफ्टी के लिए। सो आज के डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you thank you very much for discussion.